करोणों डॉलर्स में फरोफ्त होने वाला सिहत गरास डॉक्टर बर्मन बॉर्हेयो हॉलेंड के एक नाम वर डॉक्टर कॉलिफाइट पुर्फरेसर अफ मेडिसन, माहिरे नबतात और माहिरे फित्र छनास मश्यूर था कि डॉक्टर बर्मन के हर मरीज को शिफा मिलती है बड़े बड़े रईस और नवाब लाइन में लगकरों से दवा लेते और पूरा योरूप उने बाबाय तिप के नाम से पुकारता था 17-17 में ये तजर्बे का डॉक्टर फौथ हो गया डॉक्टर के सामान में एक किताब मिली देशमी गलाफ में लिपड़े किताब की जिल्द पर लिखा था इस किताब में एक टीमती नुस्खा लिख दिया है ये नुस्खा मेरे उमर भर के तजर्बे काने चोड़ है इस नुस्खे पर अमल करने वाला कभी बीमार नहीं होगा इस किताब को बेचकर आमदनी मेडिकल रिसरच पर खर्श कर दी जाए चुनाँचे सहरतंगी इस किताब की निलामी का एलान कर दिया गया पूरे यूरुप में इस निलामी का शोर मच गया हर कोई ये किताब खरीदना चाहता था क्योंके लोगों को यकीन था कि डॉक्टर बर्मन का नुस्खा हर बीमारी से महफूस रखेगा आखिर कार निलामी हो गई एक बीमार नवाब ने करोनों डॉलर्स में ये किताब खरीद ली उसने किताब का पहला सफ़ा देखा तो वो खाली था फिर वो सफ़े पर सफ़ा पलटता गया और उसकी परिशानी बढ़ती गई क्योंके किताब में एक लख भी नहीं लिखा था सो सफ़े की किताब में 99 सफ़े खाली थे मगर आखरी सफ़े पर सिर्फ एक जुमला लिखा था करोडों डॉलर में सिर्फ एक जुमला वोही जुमला डॉक्टर का कीमती नुस्खा था किताब में लिखा था सर ठंडा और पाओं करम रखो कभी बीमार नहीं बढ़ो गे बीमार रईस डॉक्टर के नुस्खा पढ़कर अश अश कर उठा उसने रुज़ाना कही कही मील पैदल चलना शुरू किया और अपनी सारी परिशानियों को जटक कर खुश रहने लगा वो रईस जब तक सिंदा रहा यही कहता रहा कि किताब सस्ती खरीद ले और काड़ियों में सुफर करने से जिसम कमसूर और लाघर यानि ठंडा हो जाता है ज्यादा से ज्यादा पैदल चले लाइफ स्टाइल में मेहनत मशक्कत और वर्दिश को शामिल करके अपने जिसम को गरम रखे यकीन जानिये आप कभी बिमार नहीं हो रहे